सबसे पहले तो आप लोग को हैप्पी दिवाली, अच्छे से दिवाली मनाइए और मीठा के साथ ये namkpare या mathri जिसे हम लोग बोलते हैं या verki puri बोलते हैं, एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करिए। अक्सर घर में दिवाली के दिन दिवाली के दिन हम लोग मीठा तो बनाते ही हैं, साथ में नमकीन भी बनाते हैं, तो हम लोग सोचते हैं क्या बनाए क्या बनाए, मगर आज मैं आप लोग के लिए एक नई रेसिपी, बहुत ही अच्छी रेसिपी लेकर आई हूँ, crispy रेसिपी लेकर आई हूँ। आप लोग ये mathri verki puri घर पर एक बार ज़रूर मेहमानों को बनाकर पेश करिए, मेहमान भी एकदम खुश हो जाएंगे इतनी crispy mathri खाकर। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो अपने फैमिली फ्रेंड के साथ हमारी वीडियो शेयर कर दीजिए। तो welcome है हमारे मेरे चैनल में kusum ki rasoi98 में। तो चलिए बनाना इसे स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग दिवाली में क्या-क्या बनाए फ्रेंड्स हमारे साथ आप कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। बनाने से पहले मैं एक बात बोलना चाहूँगी, आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और मैं इसे किसे स्टेप बाय स्टेप बनाई हूँ, तभी आप लोग अच्छे से सीख पाइएगा दोस्तों। को इतनी crispy बनने के लिए ये हार्ड भी नहीं बनी है और एकदम सॉफ्ट बनी है, crispy भी बनी है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो में बने रहिए और देखिए इसे आप तीन से चार महीने एकदम आराम से रख कर खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे मैं ली हूँ मैदा और एक कटोरी में इसे मैदा ली हूँ। इससे बहुत सारी मतलब बीस से पच्चीस mathri हमारी बनकर verki puri बनकर रेडी हो जाएगी। इसके साथ मैं ली हूँ सूजी। सूजी से क्रिस्पीपन बहुत ही अच्छा आएगा फ्रेंड्स। और यहाँ पे ली हूँ मैं स्वाद अनुसार नमक। और यहाँ ली हूँ मैं मेल्टेड घी नहीं है, ये थोड़ा सॉफ्ट घी है, तो दो बड़े चम्मच मैं यहाँ पर सॉफ्ट घी ली हूँ। आप लोग इसका मेजर देख लीजिए फ्रेंड्स, उसी हिसाब से आप लोग डालिए। आप लोग की भी verki puri जो है वो बहुत ही अच्छी बनेगी। तो पहले घी और मैदे सूजी को पहले हम अच्छे से मिला लेंगे। घी के साथ मैदे और सूजी के साथ नमक के साथ जब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ना तो अच्छा सा मोय बनेगा। हमारी मतलब हमारी जो verki puri है वो बहुत ही crispy बनेगी, खस्ता बनेगी। तो इसी बीच मैं डाल रही हूँ अजवाइन। अजवाइन को इस तरह से मैं क्रश करके डाल रही हूँ। तो आप लोग यहाँ पर मतलब आप लोग अगर नमक और सूजी डाल रहे हैं उस टाइम भी डाल सकते हैं। मैं थोड़ा इस सबको अच्छे से मिक्स कर ली थी। उसके बाद यहाँ पर मैं अजवाइन को डाल दी हूँ। अच्छे से अजवाइन को मिक्स कर ली हूँ मैं फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे मैं आटे का एक मतलब ज़्यादा हमें हार्ड भी डो नहीं बनाना है और ज़्यादा हमें सॉफ्ट भी डो नहीं बनाना है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ फ्रेंड्स आप लोग वीडियो में प्लीज़ बने रहिए। घी में ना मैदे को अच्छे से मिक्स करने से ना उसकी लचक तो है वो कम हो जाती है। इसे ना क्रिस्पीपन बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। देखिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छा सा एकदम डो रेडी कर ली हूँ। चलिए इसे ढककर मैं साइड कर देती हूँ। कुछ मसाले मैं इसमें डालूंगी, varki puri में डलती ही हैं। तो यहाँ पर मैं ली हूँ एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, यहाँ मैं ली हूँ कसूरी मेथी, मतलब एक चम्मच के ही लगभग ली हूँ मैं फ्रेंड्स। इसे मैं मिक्स कर दी हूँ। यहाँ पे मैं ली हूँ काली मिर्च, मतलब 20 से 25 काली मिर्च होगी। इसे हमें ग्राइंड दरदरा मतलब इस, इस टाइप से हमें पीस लेना है देखिए। और इसे पीसने के बाद इसमें चलिए कुछ और बेसिक मसाले डालते हैं, जैसे हल्दी, और यहाँ डाल रही हूँ मैं काला नमक, और यहाँ लाल मिर्च पाउडर, तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर। फ्रेंड्स अगर आपके यहाँ बच्चे भी खा रहे हैं तो आप लोग अवॉइड कर सकते हैं लाल मिर्च को। और यहाँ पे अमचूर पाउडर मैं डाली हूँ एक चम्मच, जिस चम्मच से मैं चला रही हूँ ना उसी चम्मच से मैं एक चम्मच अमचूर पाउडर डाली हूँ। इसके जगह आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो चलिए हमारा मसाला भी रेडी हो गया है, ये अच्छे से सेट भी हो चुकी है हमारी जो ये डो बना कर रखे थे मैदे के। तो चलिए इसे हम अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ, मिला लेती हूँ। और उसके बाद मैं एक प्लेट में इसे निकाल ली हूँ। प्लेट में निकालने के बाद इसका मैं एक छोटे छोटे मतलब पेड़े कट कर लूँगी। आप ज़्यादा बना रहे फ्रेंड्स तो आप लोग यहाँ पर आटे के मतलब मैदे की क्वांटिटी है जो वो बढ़ा दें। तो चलिए इसे मैं थोड़ा कट करके पेड़े पेड़े कट कर लेती हूँ पहले इस तरह से। देखिए यहाँ पर मैं छः पेड़े कट की हूँ, देखिए इस तरह से। और इसे कट कर चलिए पहले मैं जैसे रोटी बनाते हैं ना उस तरह से पेड़े को कट करके रखते हैं रोटी के लिए, उसी तरह से मैं सभी को इस तरह से बनाकर रख ली हूँ। तो इसे मैं एक कर देती हूँ एक साइड में। यहाँ पर मैं ली हूँ जो सॉफ्ट घी मेरा था वो ली हूँ मैं। आप चाहे तो यहाँ फ्रेंड्स मेल्टेड घी भी ले सकते हैं। और यहाँ देखिए मैं ले रही हूँ यहाँ पे कॉर्न स्टार्च, इसके जगह आप कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं या आप लोग यहाँ पर मैदा भी ले सकते हैं। तो चलिए हमें इसे अच्छे से कर लेना है मिक्स इस तरह से। देखिए इसे अच्छे से हमें चम्मच से इसे देखिए कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए दोस्तों कॉर्न स्टार्च का। देखिए इस तरह से बिल्कुल। तो चलिए अब हम यहाँ पर बेलना स्टार्ट करते हैं। पहले सारी जो जो पेड़े थे उसको उसे हमें इस तरह से अच्छे से मतलब रोटी जैसे बनाकर रखते हैं ना उसी तरह से एकदम बेल कर रख लेंगे। आप लोग यहाँ पे क्या करें फ्रेंड्स, अगर आप बेल रहे हैं ना तो बेलते समय इसका साइज जो है वो थोड़ा बड़ा रखें, मतलब थोड़ा ज़्यादा ही पतला कर दे, क्योंकि ये ग्लूटेन की वजह से ना ये सिकुड़ते हैं, मैदा जो है वो सिकुड़ते हैं। तो आप लोग ना इसे इसे ना ज़्यादा मतलब बेल के देखिए जिस तरह से मैं कितनी बड़े बड़े बेल के रखी हूँ इस ये देखिए ये, और ये इतना मैं पतला बेल के रखी हूँ। देखिए इसका आप थिकनेस भी देख सकते हैं।
देखिए इसी तरह से बेल कर रखना है। देखिए सभी को मैं बेल ली हूँ इस तरह से। देखिए फटाफट से मैं बेल कर सभी को रख ली हूँ। मैं थोड़े बड़े बड़े बेली हूँ फ्रेंड्स। देखिए फिर इसके बाद हमें क्या करना है, जो कॉर्न स्टार्च और घी को मिक्स करके रखी थी उसे पहले हमें इस पर लगाते जाना है। इस तरह से पहले हाथों की सहायता से लगाएंगे फ्रेंड्स तो बहुत ही अच्छे से लग जाएगी। देखिए इस तरह से लगाते जा रही हूँ। और ये देखिए मैं मसाले जो पीस के रखी थी यहाँ पे मैं ऊपर से छिड़क दूंगी। अगर आपके यहाँ बच्चे खा रहे हैं तो आप लोग मिर्ची अवॉइड कर सकते हैं और मसाले की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। मैं थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि यहाँ पर थोड़े हाँ मतलब बड़ों लोग के लिए मैं बना रही हूँ तो मसाले की क्वांटिटी यहाँ मैं थोड़ा ज़्यादा रखी हूँ। तो चलिए इस तरह से हमें साइज में सभी पराठे को जो इस तरह से हमें फैला लेनी है। इस तरह से देखिए इस तरह से मैं फैला रही हूँ। साइज का सभी साइज को एक इक्वल रखना है दोस्तों। फिर से हमें क्या करना है, इसके ऊपर जो हम घी का जो घोल बना के रखी थी उसके ऊपर से फिर से हाथों से हमें इसे रब करना है। देखिए इस तरह से अच्छे से मैं रब करती हूँ घी को। देखिए इस तरह से फिर से मैं डाल रही हूँ मसाले। इसी तरह से हमें मसाले डालने हैं, फिर घी लगाना है, फिर मसाले डालने हैं, फिर घी लगाना है। इस तरह से हमें करनी है। फिर से मैं यहाँ पर रख रही हूँ एक पराठे को, मतलब तीन पराठे में रख दी हूँ। देखिए इस तरह से। चलिए फिर से मैं लगा रही हूँ घी को और घी को पहले हमें अच्छे से रोट पराठे में रब कर देनी है। देखिए इस तरह से। फिर यहाँ पर मैं डाल दूंगी मसाले को। देखिए इस तरह से। अब हमें इसे लपेटना है और इसे लपेटते समय ध्यान रखिएगा दोस्तों कि इसे ना हमें कस के लपेटना है, मतलब बीच में एकदम ढीला एकदम नहीं छोड़ना है। लपेटते समय ये ध्यान रखिएगा आप लोग, बीच में गैप भी हमें नहीं रखनी है। इस तरह से हमें कस के एकदम लपेटनी है। देखिए इस तरह से एक एक हमारा जो ये बनकर रेडी हो गया है। दूसरा वाला भी मैं तीन तीन पराठे का इस तरह से परत बाय परत बना ली हूँ, तीन तीन पराठे का। आप लोग भी चाहे तो तीन तीन पराठे का बनाए या आप लोग चाहे तो चार चार पराठे का भी बना सकते हैं। तो देखिए इसे मैं जो किनारे वाले जो हमारे इसके मुंह थे वो मैं बंद करती हूँ। देखिए इस इस तरीके से। अब चलिए इसे मैं कर देती हूँ कट। मैं थोड़ा इसे पतला पतला कट कर रही हूँ फ्रेंड्स, ताकि हमारी जो verki puri है वो बहुत ही crispy और अच्छी बने। देखिए इस तरह से। देखिए आप लोग ना इसका साइज देख लीजिए, मैं उतना मेजर नहीं की हूँ फ्रेंड्स, मैं ना मतलब अपने हिसाब से जितना मुझे चाहिए था verki puri का साइज उतना ही मैं कट की हूँ। देखिए इस तरह से मैं सारे को कट कर लेती हूँ। देखिए इस तरह से। चलिए सभी को मैं कट कर ली हूँ।
और कट करने के बाद आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा दोस्तों कि ये जो इसके किनारे वाले पार्ट है ना, उसको ना आप नीचे की ओर दबा के इसे हल्का सा प्रेस कर दें इस तरह से। देखिए सभी को जो किनारे वाले जो हमारे पार्ट्स थे उसे मैं नीचे की ओर दबा के इस तरह से प्रेस कर दी हूँ ताकि हमारी बरकी पूरी जो है वो खुले ना। तो चलिए इसे मैं सब बना के रख दी हूँ। अब फटाफट से मैं ना इसे बेल लेती हूँ हल्के हाथों से। मेरा बेलन भी हल्का है और हल्के हाथों से इसे हमें बेलना भी है ताकि इसके परत जो है वो खुले ना। देखिए बिल्कुल इस तरह से फ्रेंड्स, आपके भी जो बरकी पूरी है, mathri है, वो बहुत ही अच्छी बनेगी मसाला mathri. तो चलिए देखिए मैं इस तरह से इसे सबको सभी को बेलकर एक प्लेट में फटाफट से रख देती हूँ। इतना पतला, इतना थिकनेस में इसे बेली हूँ। तो देखिए सभी को बेल के मैं रख दी हूँ। चलिए तो इसे मैं फ्रिज में 10 मिनट के लिए रख देती हूँ। 10 मिनट बाद में निकाल दी हूँ इसे फ्रेंड्स। इससे क्या होगा कि हमारी बरकी पूरी जो है वो फूलेगी नहीं और crispy बनेगी। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे ना फ्रिज से निकालने के बाद मैं 2 मिनट बाहर ही रख दी थी। उसके बाद गुनगुने तेल में मैं इसे फ्राई करना स्टार्ट की हूँ। देखिए यहाँ पर जो पूरी है हमारी वो मैं इसे टच नहीं की थी, खुद ब खुद ही ऊपर आ गई है, तेल के ऊपर आ गई है। देखिए इस तरह से। अब मैं इसे पलट दूंगी एक साइड से। देखिए अब धीरे धीरे हमें इसे पलट देना है और एक यहाँ पे गैस का फ्लेम जो है वो मैं एकदम लो करके ही इसे मैं फ्राई की हूँ। इस तरह से फ्राई करने से आप लोग का भी जो बरकी पूरी है वो बहुत ही crispy बनेगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आप लोग ध्यान रखिए, ये सब छोटी छोटी बातों का आप लोग ध्यान रखिएगा ना तो आपकी भी जो पूरी है ना, बरकी पूरी है ना, वो बहुत ही अच्छी बनेगी। और देखिए दूसरा बीट भी जब मैं डाल रही थी ना तो मैं ना गैस को ना बंद कर दी थी। उसके बाद मैं थोड़ा तेल ठंडा करने के बाद जो है वो मैं पूरी को डाली हूँ। इस तरह से देखिए हमारी ये भी पूरी एकदम सब पूरियाँ जो है बरकी पूरी है जो बहुत ही अच्छी बनी है, एकदम crispy बनी है। आप लोग आवाज़ भी सुन ही सुन ही रहे हैं। देखिए कितनी परतदार बनी है, बहुत ही अच्छी बनी है फ्रेंड्स। तो आपको ये हमारी verki puri की recipe कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए मैं एक आपको तोड़ कर भी दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी हमारी जो है वो पूरी बनी है। तो आप लोग भी इस diwali मेहमान को खुश करने वाली नमकीन।